हेलो बच्चों, उम्मीद है आप फिटफाट होंगे और टर्म टू की प्रिपरेशन कर ही रहे होंगे, क्योंकि अब तो सैंपल पेपर रिलीज हो गए हैं। और अभी मैंने करीबन आधे घंटे पहले, पौन घंटे पहले, 45 मिनट्स पहले मैंने CBSE का फिजिक्स का सैंपल पेपर का एनालिसिस किया है। करीबन 20-25 मिनट का वीडियो था, जिसके अंदर आप ये जान सकते हैं किस चैप्टर की वेटेज कितनी बनती है, कितने मार्क्स के उसमें क्वेश्चंस आ सकते हैं according to sample papers, numericals कितने मार्क्स के आ रहे हैं, आने चाहिए अकॉर्डिंग टू सैंपल पेपर, या डेरिवेशंस की वेटेज क्या है, वो आप वीडियो Arvind Academy पर देख सकते हैं। आज मैं अभी इस वीडियो में ट्वेल्थ मैथमेटिक्स का एनालिसिस करने वाला हूं, तो चलिए फटाफट समझ लेते हैं कि सैंपल पेपर कैसे आप देख सकते हैं। फिर मैं मैथमेटिक्स को लेकर एनालाइज कर दूंगा कि क्या situation according to sample paper बनती है। आपको अगर Arvind Sir की मेहनत अपने लिए बेनिफिशियल लगती है, वीडियो इन राइट सेंस लगता है, पॉजिटिविटी से भरा हुआ, तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा, जिससे उनका भी बेनिफिट हो और Arvind Sir को मोटिवेशन मिले। जैसा हर बार मैं बोलता हूं कि आपको लाइक करने में आपका कुछ नहीं जाता, Arvind Sir को मोटिवेशन आता। आइए बात को शुरू करते हैं। तो ये रहा वेबसाइट cbseacademic.nic.in। आप ये जानते ही होंगे, जान चुके होंगे। फटाफट बिना समय गवाए आपको दिखा देता हूं। Sample question paper for term two examination of class tenth and twelfth, इस लिंक पर क्लिक करते ही आपका एक विंडो खुल जाएगा, यानी सर्कुलर खुल जाएगा। डॉक्यूमेंट ओपन हो रहा है, हो चुका है। और यहां पर एक ये देखिए, ये official central board of secondary education की तरफ से है, ये सब जानते ही होंगे आप। इस लिंक को क्लिक करेंगे ट्वेल्थ वाले को, क्योंकि मैं ट्वेल्थ की बात कर रहा हूं, टेंथ वाले बच्चे ट्वेल्थ टेंथ का देख सकते हैं। ऑलरेडी मैंने खोल रखा है, लेकिन फिर से मैं एक बार क्लिक कर देता हूं, ओपन लिंक, आप में शायद ना पूछे। और लिंक में यहां पे आ जाता हूं, मैथमेटिक्स की बात करेंगे, फिजिक्स का मैं ऐसे ही आपको दिखा चुका हूं। और एम फॉर मैथ्स तो ऊपर तो नहीं निकल गया, ये रहा आपका मैथ्स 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 मैथमेटिक्स। तो ये मैं यहां पर Sample Question Paper Maths का ओपन कर लेता हूं। ऑलरेडी मैंने खोल के रखा था, लेकिन आपको दिखाने के लिए मैंने एक बार इसको और ओपन कर लिया है। थोड़ा सा बड़ा करना चाह रहा था, अगर हो जाए तो बड़ी अच्छी बात है, शायद ये हो जाएगा। तो आपको अब ये आसानी से शायद दिख पाएगा अब इसमें और बेहतर तरीके से। तो ये देखिए Sample Question Paper है 041, इसका कोडिंग है, जिससे आप फिक्स पक्की तौर पे जान सकते हैं कि सैंपल पेपर मैथमेटिक्स वाला ही है 041 कोडिंग के साथ। अब देखिए इसके अंदर जो मैं थोड़ा ब्रीफिंग कर देता हूं, फिर थोड़े दर्शन करा दूंगा, फिर एनालिसिस करेंगे हम लोग, जैसे मैंने फिजिक्स में कराया था चैप्टर वाइज, क्योंकि आप तो पढ़ाई करेंगे चैप्टर वाइज ही ना भाई, टोपोग्राफी समझ के क्या होगा, है ना।
<laughs> तो इस बात को मोटा मोटा समझ लेते हैं, जैसे थोड़ा अंदाजा सैंपल पेपर का हाव भाव तो पता ही चल जाए, कोई कलर मैंने लगता चेंज मार दिया है। तो आपको मालूम ही है टर्म टू का है, मैक्सिमम चालीस नंबर के क्वेश्चंस हैं, दो घंटे का पेपर है। इसके अंदर तीन सेक्शंस है बेटा, जैसा आप समझ रहे हैं, section A, section B, section C. A में छह शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस है, दो नंबर के सवाल हैं। सेक्शन बी में चार शॉर्ट आंसर टाइप है, तीन नंबर के सवाल। सेक्शन सी में लॉन्ग आंसर टाइप चार नंबर के सवाल है। चौदहवां नंबर क्वेश्चंस क्वेश्चन के स्टडी बेस्ड है। चलिए, ये तो मोटा मोटा इसकी कहानी हो गई। इंटरनल चॉइसेस मौजूद है, जो मैंने आपको जो मैं एनालिसिस करूंगा उसके अंदर जानकारी पक्की तौर पे दूंगा, बहुत ही सटीक। तो ये आप देखिए, ये क्वेश्चन पेपर है, इंटीग्रेशन से शुरुआत होती है। माय नेम इज इंटीग्रेशन, ये बोलता हुआ आपके सामने पहुंचा पहुंचा हुआ है। ये सेक्शन ए का पेपर है, बगल में मार्क्स लिखे हुए हैं, इंटीग्रेशन है, डिफरेंशियल इक्वेशन है, डिफरेंशियल इक्वेशन चैप्टर है मतलब। और इस तरीके से आप देखिए सेक्शन बी शुरू हो जाता है, फिर इंटीग्रेशन वगैरह, और इसी तरीके से ये पेपर के दर्शन आप कर सकते हैं। लास्ट वाला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ये प्रोबेबिलिटी बेस्ड क्वेश्चन है, case study based, case study based, और इस तरीके से पेपर ये कंप्लीट होता है। अब बात शुरू करते हैं इसकी एनालिसिस, क्योंकि इस सैंपल, इस क्वेश्चन पेपर को तो आप डाउनलोड कर ही लेंगे, लेकिन मैं इसके बेसिस पर जो एनालिसिस है, जो पढ़ाई का एम्फेसिस है, किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन आ सकते हैं और किस पे जोर ज्यादा लगाना चाहिए, वो मैं थोड़ा आपको बता देता हूं। तो आइए चलते हैं हम लोग थोड़ी डिटेल्ड इसके बारे में जानकारी एनालिसिस करते हैं। तो हम लोग चलते हैं, वापसी करते हैं एंड्रॉयड पे, यानी कि जहां पे मुझे लिखना पड़ना है, और ब्लैक कलर वाले पे आ जाना चाहिए मुझे। और यहां पर मैं पकड़ लेता हूं थोड़ा सा स्क्रीन, और मैंने सारा कुछ डिटेलिंग इस पे की हुई है। तो ट्वेल्थ मैथ्स जो कि कोड है जीरो फोर वन, इसकी हम लोग एनालिसिस करेंगे। कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन यहां देंगे, फिर चैप्टर वाइज नेक्स्ट स्लाइड पे चलेंगे। आपको मालूम है कि दो घंटे का टाइम है और फोर्टी मार्क्स का पेपर है। मैक्सिमम मार्क्स की बात कर ली जाए तो, और सेक्शंस की बात की जाए जो मैंने वहां बताया था आपको, सेक्शंस के नाम पर सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। सेक्शन ए के अंदर आपके जो short answer type one, section B में शॉर्ट आंसर टाइप टू है। तो यहां पर आपको मिलेंगे साहब छह क्वेश्चंस मिलेंगे, और वो दो दो नंबर के क्वेश्चंस, दो नंबर मार्क्स के हैं, ये मार्क्स है।
और ये तो छह क्वेश्चंस आपको दिख ही रहे हैं। और इसके अंदर जो इंटरनल चॉइस है, वन इंटरनल चॉइस है, आईसी लिख देता हूं, इंटरनल चॉइस। इसके बाद जो शॉर्ट आंसर टू टाइप है, ये क्वेश्चंस मिलेंगे, इसमें चार क्वेश्चंस हैं और ये हैं अपने कितने, तीन तीन नंबर के सवाल हैं। इसके अंदर आपको मिलेंगे दो इंटरनल चॉइसेस। इसमें कितने चॉइसेस मिल रहे हैं, दो इंटरनल चॉइसेस इसके अंदर आपको मिलने वाले हैं। और जो लॉन्ग क्वेश्चंस हैं, ये लास्ट वाला है लॉन्ग क्वेश्चंस, तो ये शॉर्ट आंसर वाले थे S A one, S A two, S A one और इसे एस ए टू। इतना तो खैर लिखने की आवश्यकता नहीं है, वरना ज्यादा दिमाग पे जोर पड़ जाएगा आपके। ये अगेन इसमें चार क्वेश्चंस मिलेंगे और ये चार चार नंबर के सवाल हैं और एक इसमें इंटरनल चॉइस मिलेगी आपको। मेरे ख्याल से मैंने सही लिखा हुआ है और अभी चेक कर लेंगे, इंटरनल चॉइस आपको मिलने वाली है। और इसमें फोर्टीन्थ नंबर का कितने क्वेश्चंस हो गए देखो, छह चार दस चार चौदह, फोर्टीन क्वेश्चंस हैं। और जो फोर्टीन्थ नंबर का क्वेश्चन है वो केस स्टडी है। क्वेश्चन नंबर जो फोर्टीन्थ है वो आपका केस स्टडी वाला क्वेश्चन है, जो कि इसमें प्रोबेबिलिटी पर बेस्ड है। तो ये इस, ये एक बेसिक टोपोग्राफी है। बेसिक का मतलब एक रंग रूप है क्वेश्चन Sample Paper का, जो कि डिजाइंड किया है आपके CBSE ने एग्जामिनेशंस के लिए। चलिए बात को एक कदम और आगे ले जाते हैं बेटा, और ये देखते हैं कि चैप्टर वाइज कहानी क्या करना चाहते हैं हमारे साथ। तो चलते हैं चैप्टर वाइज कहानी पर। तो पहले मैं लिखता हूं चैप्टर आपके कुछ, chapter seven integration, chapter eight, colour बदल बदल के लिखूंगा जिससे आप आसानी से इसको पकड़ पाएं, एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल्स, फिर लिख देता हूं चैप्टर नाइन <clears throat> डिफरेंशियल इक्वेशन, ऐसे लिख देते हैं। फिर चैप्टर टेन वेक्टर्स, और फिर चल लेते हैं चैप्टर इलेवन पर, तो थ्री डी ज्योमेट्री, थ्री डी लिख देते हैं, काफी समझदार है आप। और चैप्टर ट्वेल्व पहले ही निपट चुका था, ट्वेल्व में आ जा, ट्वेल्व की जगह थर्टीन पकड़ते हैं और थर्टीन हो जाएगा प्रोबेबिलिटी। ये चैप्टर की कहानी है और इसको यहाँ पर one two three four five six, यानी आपको जो निपटाने हैं या जो पढ़ने हैं वो छह चैप्टर्स हमारे कोर्स में हैं जो आपको टर्म टू के लिए पढ़ने हैं। सेक्शन वाइज भी चीजें बता देता हूं। सेक्शन ए लिख लीजिए, यहां सेक्शन बी लिख लीजिए, यहां सेक्शन सी भी लिख लीजिए। तीन सेक्शन का जिक्र किया जा रहा है। तो पूरी टोपोग्राफी मैं आपको दे देता हूं। यहां पर देखिए मैं आपको लिखता हूं, यहां दो दो नंबर के सवाल पूछे जाएंगे, तो मैं at the rate of two कर रहा हूं। दो नंबर के क्वेश्चंस हैं। बी में तीन नंबर के क्वेश्चंस हैं, तो at the rate of three, और इसमें at the rate of four. थोड़ा इसको किनारे बना लेता हूं वरना इधर जगह नहीं मिलेगी। देखता हूं कितनी जगह मिलती नहीं, खसका के लिख दूंगा at the rate of four. अब यहां पे शुरू करता हूं लिखना। इंटीग्रेशन में ए वाले में टू बाई टू, मैं टू बाई टू लिखने का मतलब है कि इसमें इंटरनल चॉइस है पहले क्वेश्चन में, टू और टू, तो टू बाई टू मैंने लिख दिया है। और टोटल क्वेश्चन कैसे मिलेंगे वो भी मैं लिख देता हूं, यही इसी इसी में समझ जाइएगा। छह क्वेश्चंस आने हैं इसमें और एक इंटरनल चॉइस है। और इसमें कितने क्वेश्चंस आने हैं हमारा बी वाले सेक्शन में, तो बी वाले में चार क्वेश्चंस आने थे और इस सी वाले में भी हमारे चार क्वेश्चंस आने थे। इंटरनल चॉइसेस बी वाले में कितनी है? दो इंटरनल चॉइसेस हमारे पास बी वाले में है, टू आई सी, दो इंटरनल चॉइसेस। और चार वाले में इंटरनल चॉइसेस हमारे पास एक थी, वन इंटरनल चॉइसेस। सारे डाटा यहीं मिल गए हैं आपको, अगर ध्यान से देख पावे आप तो। तो ये बेटा हो गया टू बाई टू, एक इंटरनल चॉइस इंटीग्रेशन की। फिर डिफरेंशियल इक्वेशन में दो नंबर का एक सवाल मिलेगा आपको। फिर वेक्टर्स में आ जाइए, दो नंबर का एक सवाल है। फिर थ्री डी में आ जाइए, दो नंबर का एक सवाल है। फिर थ्री डी के बाद प्रोबेबिलिटी में आ जाइए, तो दो नंबर के दो क्वेश्चन है। पहले वाले सेक्शंस की बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक। तो इस लाइन को थोड़ा सा करीब ले आते हैं जिससे लिखने की जगह थोड़ी ज्यादा मिल जाए, ऐसे कर लेते हैं। अब यहां सेक्शन बी की बात करते हैं, तो इसमें तीन नंबर का एक सवाल इंटीग्रेशन से फिर मिलता है। फिर हमारा डिफरेंशियल इक्वेशन से थ्री बाई थ्री है, देखिए, यानी और है, थ्री और थ्री यानी ऑप्शन है इसके अंदर। फिर वेक्टर से तीन नंबर का सवाल है। फिर थ्री डी से थ्री बाई थ्री है, ऑप्शन के साथ है, और ये चार क्वेश्चंस हो जाते हैं। तो दो इंटरनल चॉइसेस मिल गई और चार क्वेश्चंस हो गए। फिर हम लोग चलते हैं तीसरे पार्ट में। तो तीसरे पार्ट को मैं फिर इस लाइन को थोड़ा करीब ले लेता हूं जिससे कि लिखने की थोड़ी जगह मिल जाए वहां। तो चार नंबर का एक सवाल आएगा इंटीग्रेशन में। फिर इसके बाद एक क्वेश्चन है ए ओ आई का, एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल्स, इंटीग्रल्स का, ये बेचारा अभी तक रह ही गया था। चार बाई चार एरो बना दिया है क्योंकि बहुत दूर था ये। <laughs> डिफरेंशियल इक्वेशन चार नंबर में कुछ नहीं दिखता, बड़ा सवाल नहीं आना है। वेक्टर्स की बात करूं, ये भी सन्नाटे में है। थ्री डी में चार नंबर का एक सवाल है और प्रोबेबिलिटी में चार नंबर की है केस स्टडी, ये है जो है केस स्टडी। अगर अब इनका टोटल कर दें यहां पर, अब यहां पर मैं इनका कर देता हूं टोटल, थोड़ा सा इसको शिफ्ट करता हूं और यहां लिख देता हूं क्या, टोटल। तो यहां से आपको बिल्कुल अंदाजा मिल जाने वाला है कि कौन सा चैप्टर कितना इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए, क्लैरिटी मिल जाएगी। देखिए तो टोटल के तौर पर इंटीग्रेशन कितने नंबर का देखिए हो गया, इंटीग्रेशन हो गया चार तीन सात नौ नंबर का, तो नाइन मार्क्स का इंटीग्रेशन है और तीन क्वेश्चन मिलेंगे आपको इंटीग्रेशन पे। रही बात ए ओ आई में, तो ये चार मार्क्स का आएगा और एक क्वेश्चन मिलेगा इसका आपको। इसके बाद मैं बा-, बात करता हूं डिफरेंशियल इक्वेशन की, तो डिफरेंशियल इक्वेशन पांच नंबर की आएगी और सवाल मिलेंगे दो। इसके बाद बात करता हूं वेक्टर्स की, तो पांच नंबर का दो क्वेश्चन, पांच नंबर के मतलब टोटल एग्रीगेट पांच नंबर आएगा और दो क्वेश्चन आएंगे, इसमें तीन क्वेश्चंस हैं, नौ नंबर का आ गया। और यहां पे बात की जाए तो तीन क्वेश्चंस कह सकते हैं आठ नंबर के, चार चार आठ, तो आठ नंबर कह सकते हैं, और ये रहा तीन क्वेश्चन। अब इसको देखिए समझना कितना आसान है। अगर आप सोचें कि इसमें से कौन सा चैप्टर सा-, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कौन से हैं, साफ तौर पे दिखाई पड़ रहा है इंटीग्रेशन यहां पर टॉप पर है, और उसके बाद इंटीग्रेशन के बाद थ्री डी ज्योमेट्री नौ नंबर पे खड़ी हुई है। तो इंटीग्रेशन के बाद आपको थ्री डी पे फोकस करना चाहिए, यानी टॉप थ्री चैप्टर्स कौन से हो गए, इंटीग्रेशन, थ्री डी और उसके बाद प्रोबेबिलिटी। यहां पे देखिए दिखाई पड़ रहा है आपको, मैं अंडरलाइन फिर से एक बार कर दूं, आपको ध्यान देना चाहिए। यानी टॉप थ्री चैप्टर्स क्या हुए, यहां पे ध्यान दीजिए, यहां से क्या समझ में आता है हमारे पास, top three chapters, top three chapters इंटीग्रेशन की तैयारी आपकी मस्त होनी चाहिए। इंटीग्रेशन में डेफिनेट इनडेफिनेट दोनों की बात की जा रही है। नंबर टू पे थ्री डी की तैयारी अच्छी होनी चाहिए, नौ मार्क्स कंट्रीब्यूट कर रहा है थ्री डी ज्योमेट्री। और उसके बाद प्रोबेबिलिटी, बाकी पढ़ना तो सब है, लेकिन टॉप थ्री की बात करें, ये यहां से ये अंदाजा निकलता है अपने को, तो ये आप यहां से क्लैरिटी देख सकते हैं कि किस चैप्टर से कितने का वेटेज है, कैसा, कौन से चैप्टर का कितना वेटेज है, कहां से कैसा सवाल आने की उम्मीद है। लॉन्ग सवाल कहां से आ रहे हैं, लॉन्ग सवाल डिफरेंशियल इक्वेशन से नहीं आ रहे हैं, तो लंबे लंबे सवाल डिफरेंशियल इक्वेशन से लगाने की आवश्यकता नहीं है, वहां भेजा खर्चा करके क्या करेंगे आप। और इसी तरीके से आप वेक्टर के बहुत लंबे सवाल ना करें, क्योंकि बहुत लंबे वाले आने नहीं है। इस तरीके से आप अंदाजा ले सकते हैं। एओआई का एक सवाल आने वाला है, क्योंकि इंटीग्रेशन करके थोड़ा समय उसमें लग जाता है, लंबाई बन जाता है, इसलिए लंबा वाला है। अब कई बच्चे इसको लेकर बड़े चिंतित हैं जो कमेंट करते रहते हैं, जिनकी आदत ही रहती कि सर एग्जाम कब होगा, उनको इसकी बहुत पड़ी रहती कि सर मार्च एंड में एग्जाम होगा या अप्रैल के शुरू में होगा। अब देखिए इसमें एक अपनी राय देता हूं, मार्च एंड का मतलब हुआ 20 से 30 तारीख, मतलब 20 मार्च से लेकर 30 मार्च के बीच में, और अप्रैल शुरू का मतलब हुआ 1 से लेकर 10 अप्रैल, यानी टोटल गेम 10-15 दिन का ही है हेर फेर। इस 10-15 दिन के चक्कर में अपने 2 महीने बर्बाद करने वाले हैं वो, यही है। अब उनका दिमाग कहां फंसा रहेगा, सर मार्च एंड में एग्जाम होगा या अप्रैल के शुरू में एग्जाम होगा, और वो पंचायत में दे दनादन दे दनादन भटकाव की स्थिति में लगे रहेंगे। जबकि कहां फोकस होना चाहिए, पढ़ाई पर फोकस होना चाहिए। Sample paper आ चुका है ये, और हमारे पास एक क्लैरिटी या इंफॉर्मेशन आ गई है जो एग्जाम की तरफ, एग्जाम की दिशा में एक स्टेप और ले जाता है। और अभी तो वैसे भी नहीं पता, ये तो एक CBSE का पेपर रिलीज हुआ है, अभी गॉड नोज, भगवान जाने आगे क्या होना है। अभी तो बहुत कुछ सब कुछ निश्चित तो है नहीं। अब ऐसे सवाल उठाएं तो आप सवाल उठा सकते हैं कि भाई एग्जामिनेशन होंगे कि नहीं, क्योंकि कोरोना ओमिक्रॉन क्या रूप धारण करेगा एक महीने बाद कौन जाने इस देश में, तो ये भी नहीं पता है। तो क्या एग्जाम होंगे ही, इसकी भी गारंटी कौन दे सकता है आज? आज की डेट में मार्च के एंड में गारंटी थोड़ी कि एग्जाम हो ही जाएंगे। पिछली बार नहीं हो पाए थे, डिले करते करते भी नहीं हो पाए।
तो ऐसा नहीं कहा जा सकता ना बेटा। तो इसलिए बेहतर स्थिति क्या है आपके लिए, मेरी राय क्या है और बुद्धिमानी किसमें है कि वो बातें ना सोचिए जो आपके, आपके कैरियर को बिल्डअप नहीं करती। आप फोकस कीजिए इस स्थिति पे। This is the rightest way for your career and the correct way of your thinking and action. Action यही होना चाहिए, क्योंकि आपका ट्वेल्थ के बाद आपको थर्टींथ भी पढ़ना है, या पढ़ाई खत्म नहीं होगी। थर्टींथ क्लास कहीं ना कहीं पढ़ना है, चाहे आप इंजीनियरिंग कॉलेज में जाएं, चाहे आप ग्रेजुएशन में जाएं, कहीं ना कहीं पढ़ेंगे। ऐसा थोड़ी कि ट्वेल्थ बंद क-, बंद कर देंगे डब्बा अपना, ऐसा नहीं करेंगे आप। तो आप पढ़ाई चालू रखें, यही बेहतर स्थिति है। नहीं तो यूट्यूब पे तो एक हजार यूट्यूबर हैं और दस हजार वीडियो छपते हैं, कयास लगते रहेंगे, आप फंसे रहेंगे। तो आप फोकस करिए पढ़ाई पर। एक इंफॉर्मेशन और आ गई है CBSE की तरफ से, इसकी तरह से पढ़ाई कीजिए, फिर कुछ क्लैरिटी आएगी जब आगे तो फिर एक इंफॉर्मेशन आएगी, लेकिन पढ़ाई फोकस कीजिए। ये जानकारी आपके लिए मददगार साबित होगी। मैंने आज ही फिजिक्स की वीडियो के बाद ये सोचा कि आपको करेक्ट जानकारी मिल जाए, और ये पूरी मैंने डिटेल देखिए सब कुछ बना बनू के आपको, वरना तो मैं पावर पॉइंट पे बनाना पसंद करता हूं, अच्छा लगता है मुझे बनाना, लेकिन इतना समय नहीं था कि मैं इस पे बना पाऊं, तो ये बना के आपके लिए लेके आया हूं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक जरूर कीजिएगा, और अगर आपको ऐसा लगता है कि Arvind Sir मैथ और फिजिक्स का सैंपल पेपर पूरा सॉल्व कर दें जो CBSE ने दिया है, तो उसको लेके भी कमेंट कीजिए। वो भी मैं मेरे दिमाग में कि अगर बच्चों को ये सपोर्ट करता है तो कोई उसमें दिक्कत थोड़ी है। कितना बड़ा दो घंटे का पेपर बोर्ड बोल रहा है, पंद्रह बीस क्वेश्चन है, पंद्रह क्वेश्चन है, कर दिए जाएंगे, आपकी मदद हो जाएगी, उसमें दिक्कत क्या है। उसका प्रेजेंटेशन हम लोग बना लेंगे, एक दिन दो दिन लगेगा, उसमें क्या जाता है। जहां इतनी मेहनत हो रही है वो भी सही, वन शॉट तो आपके लिए बना ही रहा हूं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का, रे ऑप्टिक्स का, और भी पूरे पूरे सबके तो बना के दिए, मैथ्स का भी बना हुआ है। आप देखिए Arvind Academy में जाइए, होम पेज पे प्लेलिस्ट सारी बना दी है टर्म टू की, आप देखना शुरू कर दीजिए, जबरदस्त फायदा होगा। और जो बच्चे मुझसे मेरे ऐप पर, Arvind Academy app पर मैथ और फिजिक्स पढ़ना चाहते हैं इन डिटेल, उसका भी लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में, जाके ऐप पर आप कोर्सेज ले सकते हैं, बहुत इकोनॉमिकल, और मुझसे पढ़ाई कर सकते हैं। Thank you very much, wish you all the best. उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको एक नई इंसाइट देगा, आप डिसाइड कर पाएंगे क्या वेटेज है और इसके हिसाब से अपनी प्लानिंग कर पाएंगे। इन चैप्टर्स को किसी भी कीमत पर छोड़ने की गलती मत कीजिएगा, नहीं सीधे-सीधे आपको तगड़ा नुकसान होने वाला है, आपको साफ तौर पे दिख रहा है। Thank you very much, good luck, bye.